नमस्कार। आजकल कोरोना का पेंडेमिक चल रहा है। कोरोना के इन्फेक्शन में हमारे लंग्स प्रभावित होते हैं, जो एक्सरे में और सीटी स्कैन में भी दिखाई पड़ते हैं। मगर इसको देखकर चिंतित नहीं होना है, इसको हमें ठीक करना है। कैसे ठीक करेंगे? ब्रीदिंग एक्सरसाइज के जरिए, चाहे वो डीप ब्रीदिंग हो, चाहे वो spirometer हो। विश्वास रखिए, यदि आप नियमित रूप से अपने फेफड़ों की एक्सरसाइज, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते रहेंगे तो जो भी चेंजेस आपको एक्सरे में या सीटी स्कैन में दिखाई पड़ रहे हैं, या जो आपके फेफड़ों की क्षमता कोरोना के इन्फेक्शन की वजह से कम हो गई है या किसी अन्य बीमारी की वजह से कम हो गई है, तो वो निश्चित रूप से लगभग सामान्य होने वाली है। ऐसा होने में 3 से 4 महीने लग जाते हैं। आज हम बात करेंगे incentive spirometer की। ये incentive spirometer जैसा आप देख रहे हैं, एक इस प्रकार का यंत्र होता है जिससे हम अपने फेफड़ों को मजबूत कर सकते हैं। ये spirometer हमारे फेफड़ों को अपनी क्षमता के अनुसार फूलने में सहायता करता है। रोगी को लंबी सांस खींचने और उसको रोके रहने की प्रेरणा देता है। हमारे सीने की मांसपेशियों को मजबूत करता है, जो अंततः हमें फेफड़ों को मजबूत करने में सहायक होती है। इसके अलावा ये हमारे बलगम को भी, जो जमा हुआ बलगम अंदर होता है, उसको भी निकलने में सहायक है। आइए सबसे पहले हम इसकी संरचना को समझते हैं। जैसा आप देख रहे हैं, ये spirometer, इसमें एक आपस में जुड़े हुए 3 चैम्बर होते हैं और हर चैम्बर में अलग अलग रंग की बॉल्स होती हैं। इनके साथ ही एक ट्यूब होती है। इस ट्यूब में आप देख रहे हैं एक एंड ऐसा है जो इसमें जुड़ जाता है spirometer में, और दूसरा एंड पर माउथ पीस होता है। इस माउथ पीस के अंदर एक फिल्टर लगा होता है। तो इस spirometer में एक रिम होता है जिसको पकड़ के आप स्पायरोमीट्री करते हैं, और इसी रिम में एक खांचा होता है जिसमें इस ट्यूब को फंसा दिया जाता है और इस्तेमाल करने के बाद रख दिया जाता है। इसको बोलते हैं ट्यूब होल्डर। इसकी विधि को समझते हैं। सबसे पहले सीधे होकर बैठ जाएं और थोड़ा सा आगे की तरफ झुक जाएं, मगर ये देखें कि आपके कंधे आपके कंधे आगे ना झुके हों। अब spirometer को ऐसे पकड़ें कि ये आपके मुंह के लेवल पे हो और मुंह के लेवल पर होने के बाद में इसको सीधा पकड़ें। सीधा पकड़ने के बाद में पहले मैं आपको विधि समझाता हूँ। इस माउथ पीस को अपने दांतों के बीच में रखकर होठों से सील कर लें और फिर लंबी सांस खींचें। लंबी सांस खींचकर बॉल को उठता हुआ देखें। इस बॉल को आप रोक के रखिए। इससे ये आपको मालूम चलेगा कि आपकी लंग की कैपेसिटी कितनी है। यदि आपने नीली बॉल को सांस खींचकर ऊपर रोक कर रखा है, इसका अर्थ ये है कि आपने 600 ml हवा अंदर खींची है। यदि आपने नीली और पीली दोनों बॉल्स को सांस खींचकर ऊपर रोक कर रखा है, इसका मतलब आपने 900 ml हवा अंदर खींची है। और यदि आपने तीनों बॉल अर्थात नीली, पीली और हरी इनको सांस खींचकर ऊपर रोक कर रखा है, इसका मतलब आपने 1200 ml हवा फेफड़ों तक पहुंचाई है। आइए इसकी विधि को करके समझते हैं। जैसा मैंने कहा, पहले दांतों के बीच में रखकर मैं होठों से सील करके इसको हवा खींचूंगा और बॉल को रोकूंगा। हवा खींचने के बाद में सांस को निकालकर थोड़ा सामान्य रूप से सांस लेंगे। लगभग 1 मिनट रुकने के बाद में इस क्रिया को पुनः दोहराएंगे। और ऐसा 10 से 15 बार एक सेशन में करेंगे। इस प्रकार हम देखते हैं कि हम अपने फेफड़ों की क्षमता को लगातार ठीक होता हुआ देख सकते हैं। जब हम सांस खींचने की प्रक्रिया को 10 या 15 बार पूरी कर चुके होंगे, तब उसके बाद 2 या 3 बार खांस के जो हमारा बलगम जमा हुआ है <clears throat> उसको निकाल देंगे। इसी यंत्र को इस्तेमाल कर सकते हैं हम फुलाने के लिए भी। और फुलाने के लिए कैसे इस्तेमाल करेंगे? आप इस यंत्र को उलट दीजिए, spirometer को उलट दीजिए और अब इसमें आप सांस को फूंकेंगे। तो फूंकने में हो सकता है ये थोड़ा सा कठिन होता है खींचने के मुकाबले, आप तीनों बॉल को ना उठा पाएँ, मगर आप जितना भी बॉल उठा पाएँ इसको फूंक कर उठाइए। ये क्रिया भी हम 10 से 15 बार दोहराएंगे एक सेशन में। तो यानी कि जब हम spirometer का प्रयोग कर रहे हैं तो सबसे पहले 10 से 15 बार सांस खींचेंगे, थोड़ा आराम करेंगे, उसके बाद में 10 से 15 बार सांस बाहर निकालने की कसरत करेंगे। जब ये दोनों प्रक्रियाएं पूरी हो गईं, हमने खांस के अपना बलगम निकाल दिया, तो इस ट्यूब होल्डर को, माउथ पीस को सैनिटाइज़र से थोड़ा साफ कर देंगे। सैनिटाइज़र से साफ करने से क्या होगा कि इसके अंदर कोई इन्फेक्शन नहीं जाएगा और इसके मुंह को इस प्रकार से बंद करके रख देंगे जिसके इसके अंदर कोई भी जीव जंतु न जा पाए, और इसका ट्यूब होल्डर में फंसा के इसको रख देंगे। इस प्रकार से spirometer का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर मैं विशेष रूप से यह बताना चाहूँगा, यदि आप तीनों बॉल नहीं उठा पा रहे हैं या केवल एक ही बॉल उठा पा रहे हैं तो परेशान नहीं हो। इसको आपको रोज करना है और पॉजिटिव थिंकिंग के साथ करना है। तो आप देखिएगा कि आप नीली बॉल पहले कम उठी, फिर पूरी उठी, उसके बाद में पीली बॉल और उसके बाद में हरी बॉल, ये धीमे धीमे उठता जाएगा। ये आपको इंसेंटिव देगा, इसीलिए इसका यंत्र का नाम incentive spirometer है। अब ये आवश्यक है कि हम ये भी जानें कि इस यंत्र को कैसे साफ रखना है। इस यंत्र को साफ करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले इसकी ट्यूब को निकाल दीजिए। ये ट्यूब निकाल दिया आपने और इसको उलट लीजिए। ये जो बेस था, ये बेस अब ऊपर आ गया। अब इस बेस को धीमे धीमे निकाल दीजिए। ये बेस निकल गया। अब इसकी बॉल्स को भी निकाल दीजिए और इसकी बॉल्स को निकाल के और इसके अंदर तीनों चैम्बर को साबुन पानी से धो दीजिए। साबुन पानी से धोने के साथ में ये जो बेस है इसको भी धो दीजिए। इस बेस में आप देख रहे हैं खांचे बने हुए हैं, इस बेस को भी धो दीजिए और ये ट्यूब को भी धो दीजिए।
इसको सूखने के लिए रख दीजिए। धोने के बाद अब इसको जब ये सूख गया, सूखने के बाद में वापस इसमें बॉल रख दीजिए। ये जिसमें 600 सीसी लिखा है उसमें नीली बॉल, जिसमें 900 सीसी लिखा है उसमें पीली बॉल, और जिसमें 1200 सीसी लिखा है उसमें हरी बॉल डाल दीजिए। इसको ऊपर से बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद में इसमें ट्यूब इसे बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद में वापस ट्यूब को लगा दीजिए। इस प्रकार आपने अपने यंत्र को साफ कर लिया। ये आपको जो रिकमेंडेड है वो दिन में एक बार ज़रूर करना है। आशा करते हैं आपको spirometer इस्तेमाल करने की, इसके फ़ायदे और साथ ही में इसको कैसे हम रख रखाव करें ये समझ में आ गया होगा। इस जानकारी को लोगों में भी शेयर कीजिए, जिससे अन्य आपके दोस्तों को भी, अपने परिवार वालों को भी, आपके नाते रिश्तेदारों वालों को फ़ायदा हो। बहुत बहुत धन्यवाद।